नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है CompetitionCommunity में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम पिछले हफ्ते आपने जितने भी टॉपिक्स को पढ़ा है उसके आधार पे MCQs डिस्कस करने वाले हैं। यानी कि आपका सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। किस तरह से आपके परीक्षा में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किन टॉपिक से पूछा जा सकता है और आपको उसका आंसर कैसे करना है, इसलिए ये सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए, पिछले हफ्ते आपने जितने टॉपिक्स को पढ़ रखा है उसके आधार पे MCQs डिस्कस करते हैं और आज सेकेंड ऑफ अप्रैल से लेकर आज तक यानी कि 9 अप्रैल तक जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के आधार पे MCQs बनते हैं उन सभी को हम डिस्कस करते हैं। चलिए शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप CompetitionCommunity की टीम से जुड़ना चाहते हैं, बेहतरीन कंटेंट के साथ आप अपना प्रिपरेशन करना चाहते हैं, हाई क्वालिटी वीडियो लेक्चर्स के साथ प्रिपरेशन करना चाहते हैं, एक बेहतरीन टीम के साथ आप तैयारी करना चाहते हैं, तो हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कीजिएगा। डायरेक्ट क्यूआर कोड से स्कैन करके आप डाउनलोड कर सकते हो या गूगल प्ले स्टोर पर आप विजिट करके वहां CompetitionCommunity सर्च करें, वहां से भी आप बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हम अपना ये सफर। तो सबसे पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, यहां से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। तो पहला जो क्वेश्चन है वो है सशस्त्र बल विशेष शक्तियां अधिनियम 1958 आफ्सपा यानी कि arm forces special power act 1958, इसके संदर्भ में सही है। तीन स्टेटमेंट है, उसके बाद चौथा है ऑल ऑफ द एबव। तीनों स्टेटमेंट की तरफ एक एक करके बढ़ते हैं और तीनों स्टेटमेंट के बारे में देखते हैं कि वो क्या कहता है, क्या ये सही है या नहीं। ध्यान से करते चलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट ये पॉइंट है और बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। यहां से क्वेश्चंस कई बार किसी न किसी एग्जाम्स में पूछा गया है, बहुत विवादित एक्ट है और बार बार हर साल किसी न किसी वजह से ये न्यूज में रहता ही है। तो बहुत ध्यान से एक एक पॉइंट को समझिएगा। पहला ऑप्शन कहता है कि वर्तमान में अफ्सपा भारत के पांच राज्यों में लागू है। क्या स्टेटमेंट सही है या नहीं? तो अफ्सपा यानी कि जैसे मैंने आपको बताया arm forces special power act 1958। अब यहां पर देखिए भारत के पांच राज्यों में लागू है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। कैसे? पहला राज्य कौन सा है? जम्मू कश्मीर। दूसरा राज्य कौन सा है? आपका अरुणाचल प्रदेश। तीसरा राज्य हो जाता है आपका मणिपुर, यहां भी लागू है। चौथा हो जाता है आपका नागालैंड और पांचवा राज्य हो जाता है आपका असम। तो इस तरह से इन राज्यों के किसी न किसी क्षेत्र में या थोड़े हिस्से में या बहुत सारे हिस्से में ये आफ्सपा लागू है। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है कि आफ्सपा जो है सशस्त्र बलों को निरंकुश यानी कि ऑटोक्रेटिक शक्तियां देता है।
निरंकुश शक्तियां कहने का मतलब यह है कि इस एक्ट में प्रोविजन किया गया है कि अगर उस क्षेत्र में जहां पर आफ्सपा लागू है, अगर उस क्षेत्र में कानून का उल्लंघन होता है, अगर किसी के घर में बहुत सारे बंदूक या फिर किसी क्षेत्र में किसी के पास बहुत सारे बंदूक या बम बरामद होते हैं, तो फोर्सेस जो है डायरेक्ट उसे गोली मार सकती है बिना किसी के परमिशन के। तो यह एक निरंकुश शक्तियां देता है सीधा डायरेक्ट गोली मारने का, भले उसकी मौत क्यों ना हो जाए। तो ये एक बहुत बड़ा इसका प्रोविजन है, याद रखिएगा। तो इसलिए जो दूसरा स्टेटमेंट है ये भी इसका स-, आ, सही स्टेटमेंट है, क्योंकि ऑटोक्रेटिक जो है वो शक्तियां देता है आफ्सपा। बिना वारंट का सर्च करने का शक्ति भी आफ्सपा देता है और इसीलिए बहुत विवादों में है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि 1500 से अधिक, जब से यह 1958 से लागू हुआ है तब से लेकर अब तक 1500 से अधिक फर्जी मुठभेड़ हुआ है, जिसका किसी न किसी कोर्ट में केस चल रहा है। और इसलिए बहुत विवाद है। विवाद इसलिए भी है क्योंकि ह्यूमन राइट्स को जो है वो प्रभावित करता है, वायलेंस ज़्यादा फैलाता है, तो इसीलिए यह जो है बार-बार विवादों में रहता है। और अभी हाल में ये न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि आफ्सपा तीन राज्यों के नागालैंड, मणिपुर और असम के क्षेत्रों से हटा दिया है, यानी कि पूरी तरह से नहीं हटाया, आंशिक रूप से हटाया है, इसलिए न्यूज में था, इसलिए आफ्सपा हम लोग यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तीसरा स्टेटमेंट क्या कहता है कि इस अधिनियम में एक धारा है, जिस धारा को कहते हैं धारा 3। इसके तहत आसान क्षेत्र घोषित किए जाने के बाद इसे केंद्र या किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा राज्य या उसके कुछ हिस्सों पर लगाया जा सकता है। तो ये स्टेटमेंट भी आपका सही होता है। देखिए, जब 1958 में आपका आफ्सपा लागू हुआ तो इसके पीछे लागू होने के पीछे का उद्देश्य क्या था, क्योंकि उस समय खासकर नागालैंड में एक नागा समुदाय वहां पर निवास करते हैं, इनके द्वारा बहुत ही उग्र व्यवहार किया जा रहा था, क्योंकि आपस में उनको ऐसा लगता था कि नागा समुदाय को अलग करके एक उनका अलग कम्युनिटी करके एक अलग राज्य बनाया जाना चाहिए। इस पर बहुत विवाद होता था 1950 के डेकेड में, और बहुत उग्र भी होते थे उन लोग। तो इसीलिए खासकर उसी समय 1958 में आफ्सपा को लागू किया गया था। जब इसे लागू किया गया था तो आफ्सपा के अधि-, आ, के तहत राज्यों को अधिकार दिया जाता था कि आप आफ्सपा लागू करें और जो भी उसके प्रोविजन है उस पर लागू होंगे। लेकिन 1972 में इस एक्ट में संशोधन किया गया और 1972 के संशोधन के बाद केंद्र सरकार को भी अधिकार मिलता है कि आप भी आफ्सपा के एक्ट में संशोधन कर सकते हैं, या फिर आप भी आफ्सपा कहां लगाना है, कौन से क्षेत्र में लगाना है, किस तरह से लगाना है, उस पर भी आप डिस्कशन कर सकते हैं या फिर आप भी लगा सकते हैं आफ्सपा। तो इसीलिए धारा 3 के तहत आसान क्षेत्र घोषित किए जाने के बाद केंद्र या किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा राज्य या उसके कुछ हिस्सों पर इसे लगाया जा सकता है। जैसे देखो, बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जहां पर किसी न किसी तरह से विवाद चलता है, लेकिन नॉर्थ ईस्ट के कुछ ऐसे स्टेट थे जहां पर इस तरह से विवाद चलता था कि बहुत सारे लोग मारे जाते थे, उग्र विवाद हो जाता था, जिसे हम उग्रवाद लोग कहते हैं। तो उसी को शांत करने के लिए, उसी को कंट्रोल करने के लिए अफस्पा लाया गया था। जम्मू कश्मीर के कुछ हिस्सों में भी लागू है, अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में भी लागू है। अब इसलिए आंशिक रूप से हटा लिया गया है, क्योंकि अभी हाल ही में असम और मेघालय के बीच में जो सीमा विवाद था उसको लेकर समझौता आगे बढ़ा है। नागालैंड में जो नागा समुदाय के साथ में विवाद चल रहा था उनका समझौता भी है जो है आखिरी चरण में है। तो इस वजह से, इन समझौतों की वजह से जो है अब अफस्पा अपने अंत की ओर है। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के ग्यारहवें डायरेक्टर जनरल यानी कि महानिदेशक के रूप में चुना गया है? ऑप्शन गिलबर्ट एफ होंगबो जो है इसका सही आंसर है। लेकिन बाकी तीन जो स्टेटमेंट यहां पर दिए गए हैं, इन स्टेटमेंट्स के बारे में भी आप ध्यान रखिएगा। जैसे प्रोफेसर बूटसट, पिछला लेक्चर हमने मिसलेनियस वाला डिस्कस किया था, याद कीजिए प्रोफेसर बूटसट क्यों न्यूज में थे? क्योंकि इन्हें स्टॉकहोम जल पुरस्कार यानी कि वाटर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जल पुरस्कार को यानी कि स्टॉकहोम जल पुरस्कार को क्या कहा जाता है? इसे जल के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है, स्टॉकहोम वाटर अवार्ड। और 2022 का स्टॉकहोम वाटर अवार्ड किसे मिला है? प्रोफेसर बूटसट को यह पुरस्कार मिला है। किस लिए? तो वाष्पीकरण के क्षेत्र में नई खोज करने के लिए, इनका योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। अब यहां पर यह आता है कि स्टॉकहोम जल पुरस्कार किसके द्वारा दिया गया जाता है? तो स्टॉकहोम वाटर इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट के द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है। पहली बार यह पुरस्कार कब दिया गया था? 1991 में। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? हमने डिस्कस किया था, क्योंकि इसी दिन यह पुरस्कार को प्रदान किया जाता है। तो विश्व जल दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष आपका 22 मार्च को, यह भी हमने पढ़ा है, इसे भी आप याद रखिएगा। और यह इंस्टीट्यूट यानी कि स्टॉकहोम वाटर इंस्टीट्यूट क्या करता है? तो मीठे जल के जितने भी केंद्र हैं उसे संरक्षित करने के लिए क्या किया जा सकता है, वर्षा के पानी को संचय करने के लिए या वर्षा कंट्रोल में हो, इस इन सारी चीज़ों पे रिसर्च करने के लिए यह इंस्टीट्यूट वर्क करता है 1991 से। ठीक, और ये स्टॉकहोम कहाँ स्थित है? तो ये भी याद रखिएगा, ये आपका स्थित है स्वीडन में। यहां से भी आपसे अगर प्रश्न पूछा जाता है तो याद रखिएगा। अगला नाम है विल स्मिथ। विल स्मिथ चर्चे में क्यों है? क्योंकि विल स्मिथ को जो है बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है, ये भी न्यूज में है, और बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है ऑस्कर 2022 के तहत। अब जेसिका चैस्टेन, इन्हें क्या मिला है? बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है ऑस्कर 2022 के तहत। तो ये जो चारों नाम न्यूज में रहे हैं, इनके बारे में आपको याद रखना है। अब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी हमने पढ़ा था, तो क्या इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ देंगे? नहीं छोड़ेंगे। इसका गठन कब हुआ? 1919 में। समझ आ रहा है? अब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन संयुक्त राष्ट्र की एक विशिष्ट एजेंसी है और जब 1919 में गठित किया गया था तो यह राष्ट्र संघ के तहत किया गया था। और राष्ट्र संघ जो है, यूनाइटेड नेशन जो आज आप इसको कहते हो, पहले राष्ट्र संघ के नाम से वर्क होता था, बाद में यूनाइटेड नेशन का गठन हुआ। अब राष्ट्र संघ 1919 में गठित हुआ, लेकिन 1945 में, सॉरी, लेकिन 1945 में जब संयुक्त राष्ट्र का गठन किया गया तो 1946 में जो है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को संयुक्त राष्ट्र का पहला विशिष्ट एजेंसी बनाया गया। और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन क्या कार्य करता है? तो यह जो भी लेबर हैं, जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जो भी कर्मचारी हैं उनके सामाजिक और आर्थिक हितों की रक्षा करता है। जो भी कंपनीज की तरफ से रूल एंड रेगुलेशन बनाए जाते हैं, क्या प्रॉपर फॉलो हो रहा है या नहीं, या उनके ह्यूमन राइट्स का रक्षा हो रहा है या नहीं, सामाजिक या आर्थिक भेदभाव तो नहीं हो रहा है, तो ये सारा देखरेख का कार्य जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा किया जाता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य राजस्थान की सीमा को स्पर्श करता है? हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश। आंसर बहुत सिंपल है, आपको पता भी होगा, समझ आ रहा है ना, तो आंसर होगा all of the above. Clear है? चलिए अब हम राजस्थान का मैप एक बार देख लेते हैं, क्योंकि हाल ही में क्यों राजस्थान न्यूज में था? क्योंकि उसका स्थापना दिवस मनाया गया। राजस्थान का स्थापना दिवस कब हुआ मनाया जाता है? 30 मार्च को मनाया जाता है। क्लियर है? इसका स्थापना कब हुआ था? कहीं नहीं, इसका स्थापना कब हुआ था? 30 मार्च 1949। ये डेट आप याद रखिएगा। अब यहां पर राजस्थान की हम लोग बात कर रहे थे, तो एक बार आप इसका मैप देखो। अगर हम क्लॉकवाइज चलें, क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछता है कि घड़ी की सुइयों के अनुसार राजस्थान की सीमा का क्रम बताइए, तो इसका अगर आप क्लॉकवाइज चलोगे तो नॉर्थ में सबसे ऊपर पंजाब, उसके बाद हरियाणा, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उसके बाद मध्य प्रदेश और उसके बाद गुजरात। टोटल कितने राज्य हो गए? 5 राज्य हो गए। ठीक इसी प्रकार से अगर पंजाब भी आपके ऑप्शन में था, पंजाब राज्य का गठन कब किया गया, यानी कि पंजाब का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो पंजाब का स्थापना दिवस मनाया जाता है हर साल 1 नवंबर को, और इस राज्य का स्थापना हुआ था 1 नवंबर 1966। उसी प्रकार से हरियाणा का भी सेम डेट है, कब? 1 नवंबर उन्नीस सौ आपका छियासठ। अब उत्तर प्रदेश की हम बात करें तो उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? 1 अप्रैल को।
और कभी इस राज्य का गठन हुआ था? 1937 में। और राजस्थान से रिलेटेड इसका किस प्रकार से भारत में विलय हुआ था सब कुछ बता चुका हूं, क्योंकि राजस्थान में 22 देसी रियासतें हुआ करते थे। और राजस्थान का मतलब क्या है? राजाओं का स्थान। तो एक से एक से बढ़ के एक बड़े-बड़े महारथी राजा हुआ करते थे जो विलय करने को राजी नहीं थे। कुछ पाकिस्तान के साथ जाना जा-, चाहते थे, जैसे जैसलमेर हो गया, जोधपुर हो गया। तो उस समय सरदार वल्लभ भाई पटेल को क्रेडिट इसीलिए नहीं दिया जाता है कि भारत आज समग्र भारत है, यानी कि एक अखंड भारत है। तो इसका ये श्रेय जो जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को, वो ऐसे ही नहीं जाता है, क्योंकि राजस्थान जैसे राज्य को भी जहाँ पर बड़े-बड़े महाराजा थे उनका विलय भी इसमें हुआ था। और इसका एकीकरण ऐसे ही नहीं हुआ था, इसका एकीकरण स्टार्ट हुआ था कब? 1948 में। और कब तक चला था? 1956 तक। लगभग 8 सालों में राजस्थान का एकीकरण हुआ था, यानी कि भारत में इसको समाहित किया गया था। ठीक, चलिए अगला, किस फिल्म के लिए जेन कैंपियन ने ऑस्कर 2022 का सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार जीता है? यानी कि ऑस्कर 2022 के तहत बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड जेन कैंपियन को मिला है। अब किस फिल्म के लिए मिला है? तो ऑप्शन आपके सामने इस प्रकार से है। अगर आपने पिछला लेक्चर अटेम्प्ट किया था मिसलेनियस वाला, तो यह बहुत सिंपल आंसर है, the power of the dog. समझ आ रहा है ना? पावर ऑफ द डॉग के लिए जेन कैंपियन को जो है बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है। अब यहां पर आपके पास ऑप्शन में है किंग रिचर्ड, ये भी एक मूवी है, तो इस मूवी के लिए विल स्मिथ को बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। विल स्मिथ के बारे में अभी हमने तुरंत डिस्कस किया था, तो इन्हें बेस्ट एक्टर के लिए किंग रिचर्ड मूवी के नाम से मिला है। अब यहां पर the, the eye of the Tammy Faye, इसके लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। किसे मिला है? तो जेसिका चैस्टेन, इन्हें जो है इस मूवी के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। और कोडा, इस मूवी को जो है सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है ऑस्कर 2022 के तहत। क्लियर सारे ऑप्शन। अगला, पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया? हाल ही में बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया है और 2022 में जो बिम्स्टेक का शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया, यानी कि यह फिफ्थ बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन था, किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया गया है? तो आंसर बहुत सिंपल है, श्रीलंका की अध्यक्षता में इसका वर्चुअली आयोजन किया गया। अब यहां पर सबसे पहले पॉइंट पे आपसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि बिम्स्टेक का मतलब क्या है, यानी कि आपको इसका फुल फॉर्म पता होना चाहिए। तो इसका फुल फॉर्म है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation.
ये बिम्स्टेक का जो है फुल फॉर्म है। बिम्स्टेक में सदस्य राष्ट्रों की संख्या कितनी है, यानी कि इसके टोटल मेंबर कितने हैं, तो इसके टोटल मेंबर हैं सात। पहला बांग्लादेश, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, भारत, इसके अलावा आ जाता है श्रीलंका, इसके अलावा आ जाता है आपका थाईलैंड, और एक कौन और, और कौन बच गया, म्यांमार। तो ये सात जो है इसके राष्ट्र हैं। इसका ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश, और इसका सचिवालय यानी कि सेक्रेटरिएट कहाँ स्थित है, तो ये आपका ढाका बांग्लादेश में स्थित है। अब इसका एस्टैब्लिशमेंट कहाँ हुआ था, तो 6 जून 1997 को बैंकॉक डिक्लेरेशन के दौरान इसका जो है गठित गठन किया गया था। तो किस डिक्लेरेशन के तहत बिम्स्टेक का गठन किया गया, तो आंसर बहुत सिंपल है, बैंकॉक डिक्लेरेशन, याद रखिएगा, जो कि 1972 में हुआ था। अब बिम्स्टेक से रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को भी आप ध्यान में रखिएगा। जैसे अगर आप देखोगे तो टोटल वर्ल्ड पॉपुलेशन का 22% पॉपुलेशन बिम्स्टेक कंट्रीज के पास में है। दूसरा, अगर इसका कंबाइंड जीडीपी देखोगे यानी कि इन सात कंट्रीज का, तो 2.7 बिलियन डॉलर का इसका कंबाइंड जीडीपी है। फर्स्ट सबमिट कहां आयोजित हुआ था, तो फर्स्ट सबमिट आयोजित हुआ था थाईलैंड में, याद रखिएगा। और प्रेजेंट चेयर किसके पास है, यानी कि अध्यक्षता किसके पास है, तो ये श्रीलंका के पास है। तो ये बिम्स्टेक से रिलेटेड बहुत सारे फैक्ट्स याद रखिएगा। हालांकि बिम्स्टेक के बारे में जब आप पढ़ना चालू करोगे तो बहुत सारे पॉइंट्स मिलेंगे जब आप इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में पढ़ोगे तो, क्योंकि प्रेजेंट टाइम पर अगर हम देखते हैं ना तो 2014 के बाद से सार्क जो है वो लगभग निष्क्रिय हो चुका है, यानी कि नाम का है काम का नहीं है। लेकिन भारत अपने पड़ोसी देशों के साथ संबंध को और बेहतर कैसे बनाए, तो बिम्स्टेक एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है, एक ऐसा रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें पाकिस्तान ना है, पाकिस्तान भी नहीं है और चाइना भी नहीं है, और दो हमारे दुश्मन नहीं है, और बाकी जितने कंट्रीज हैं उनके साथ अगर रिलेशन बेहतर करना है तो उसके लिए बिम्स्टेक बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, चलिए आगे बढ़ें। अगला है, हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय में एक याचिका दायर किया गया और उस याचिका में दायर किया गया याचिका के अनुसार भारत के कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में हिंदू अल्पसंख्यक हैं, यानी कि हिंदू जो कम्युनिटी है वो माइनॉरिटी में है। तो इस याचिका में कहा गया कि भारत में वर्तमान समय में छह ऐसे राज्य हैं और इसके अलावा तीन ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं जहां पर हिंदू जो है माइनॉरिटी में है। और इस याचिका क्यों दायर किया गया था, क्योंकि देखो भारत में माइनॉरिटी को लेकर ना बहुत सारे स्कीम्स चलाए जाते हैं, बहुत सारी योजनाओं को उन्हें डायरेक्ट बेनिफिट मिलता है।
लेकिन हिंदू माइनॉरिटी में नहीं आता है। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर किया गया और बोला गया कि अगर इन छह राज्यों और तीन केंद्र शासित प्रदेशों में अगर हिंदू माइनॉरिटी में है तो उसे भी माइनॉरिटी का दर्जा मिलना चाहिए, ताकि वो भी जितने भी स्कीम्स चलाए जा रहे हैं उसका बेनिफिट उसे डायरेक्ट मिले। तो इस पर केंद्र सरकार ने कहा कि राज्यों के पास ये अधिकार है समवर्ती सूची के अंतर्गत, क्योंकि अल्पसंख्यक का जो मामला है वो संविधान के कॉन्क्रीट लिस्ट में आता है, यानी कि समवर्ती सूची में, जिसमें केंद्र सरकार भी कानून बना सकती है और राज्य सरकार भी। तो इसलिए केंद्र सरकार ने कहा कि अगर ये राज्य सरकार चाहे तो हिंदुओं को माइनॉरिटी का दर्जा दे सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जब जवाब मांगा तो केंद्र सरकार ने यह जवाब दिया। ठीक, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चार राज्य और तीन केंद्र शासित प्रदेशों में जो है हिंदू माइनॉरिटी में है। अब ये 2011 का जनगणना पकड़ लेते हैं। 2011 के जनगणना के अनुसार कौन से केंद्र शासित प्रदेश और कौन सा राज्य जो है वो माइनॉरिटी में है? लक्षद्वीप, मिजोरम, नागालैंड, मेघालय, जम्मू कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, पंजाब, इन राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में माइनॉरिटी में हिंदू। लेकिन जम्मू कश्मीर अब इसको तोड़ दो, यानी कि एक लद्दाख भी आ गया। तो इस तरह से तीन केंद्र शासित प्रदेश और छह आपका राज्य जो है वहां पर हिंदू माइनॉरिटी में है। अब वर्ष 1993 में पहला सांविधिक राष्ट्रीय आयोग स्थापित किया गया था और पांच धार्मिक समुदायों यानी कि अल्पसंख्यक से रिलेटेड 1993 में एक 1992 एक्ट के तहत एक राष्ट्रीय आयोग का स्थापना किया गया था और इस राष्ट्रीय आयोग ने पांच समुदायों को अल्पसंख्यक का दर्जा दिया था। ये पांच समुदाय कौन-कौन से हैं? पहला आपका मुस्लिम, दूसरा ईसाई, तीसरा सिख, चौथा बौद्ध और पांचवा आपका पारसी। लेकिन 2014 में एक और समुदाय को जोड़ा गया, किसे? जैन। तो इस तरह से वर्तमान समय में अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अल्पसंख्यकों की संख्या कितनी है जिसे कि भारत सरकार ने नामित किया है, अल्पसंख्यक समुदायों की संख्या, तो कितने हैं? छह। इस बात को आप याद रखिएगा। अब यहां पर आप कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन भी आप ध्यान में रखेंगे जो अल्पसंख्यकों के लिए बनाया गया है। देखिए, संविधान में अल्पसंख्यक यानी कि माइनॉरिटी का उल्लेख है, लेकिन स्पष्ट रूप से परिभाषित नहीं किया गया। इस बात को ध्यान रखिएगा। पहला अगर हम आर्टिकल देखें तो इसमें पहला आर्टिकल आता है 246। 246 आर्टिकल क्या कहता है? तो 246 आर्टिकल के अनुसार जो कॉन्क्रीट लिस्ट है यानी कि समवर्ती सूची है, उसके आधार पे इसके प्रविष्ट 20 में कहा गया है कि अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के लिए आप सामाजिक और आर्थिक योजनाओं का विकास कर सकते हैं ताकि इनका विकास हो सके। तो एक आर्टिकल आपको 246 याद रखना है। इसके अलावा आर्टिकल 30, आर्टिकल 30 के बारे में भी आप याद रखेंगे। आर्टिकल 30 में कहा गया है कि कोई भी अल्पसंख्यक समुदाय अगर वो चाहें तो अपने कम्युनिटी के आधार पे, भाषा के आधार पे या किसी और आधार पे अपने लिए अलग से शिक्षा का जो इंस्टीट्यूट है वो ओपन कर सकते हैं। जैसे आप उर्दू के लिए देखोगे तो मदरसा को ओपन किया जाता है। तो इस तरह से अगर कोई चाहे, कोई भी अगर अल्पसंख्यक के अंतर्गत में कोई समुदाय है तो अपने भाषा के आधार पे कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट ओपन कर सकता है। ये आर्टिकल 30 इन्हें पावर देता है। इसके अलावा एक और आर्टिकल है, वो है 350 बी। इसके अनुसार राष्ट्रपति को ये पावर दिया जाता है कि किसी समुदाय के लिए विशेष रूप से एक अधिकारी की नियुक्ति किया जा सकता है अल्पसंख्यक समुदाय के लिए। तो इस तरह से कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन भी आप याद रखेंगे, किसके लिए? अल्पसंख्यकों के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के डारलोंग समुदाय को अनुसूचित जनजाति यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स में शामिल करने के लिए एक विधेयक पारित किया गया है? तो सबसे पहले आप इस विधेयक का नाम याद रखिएगा। इस विधेयक का नाम है संविधान अनुसूचित जनजाति यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स आदेश संशोधन विधेयक 2022। और ये विधेयक अमेंड किस एक्ट को करता है? तो ये है आपका संविधान शेड्यूल्ड ट्राइब्स यानी कि अनुसूचित जनजाति आदेश 1950 को संशोधन करके आदेश पारित किया गया है। अब ये डोरलोंग जो समुदाय है ये कहाँ की समुदाय है? ये आपका असम की समुदाय है और इसे हाल ही में जो है किसमें, अनुसूचित जनजाति में शामिल किया गया। इससे बहुत सारे फायदे हैं क्योंकि शेड्यूल ट्राइब्स के लिए देखते हो बहुत सारे स्कीम्स आते हैं, बहुत सारे रिजर्वेशंस होते हैं, जॉब में रिजर्वेशंस होते हैं और अलग-अलग कैटेगरी में रिजर्वेशंस होते हैं, उसको अलग से बेनिफिट दिया जाता है। तो इसीलिए उन्हें बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं और इसीलिए कुछ कम्युनिटी जो है वो दावा करती है कि मुझे अनुसूचित जनजाति में हमारे समुदाय को शामिल किया जाना चाहिए। तो इसीलिए अब जो है डारलोंग समुदाय को अनुसूचित जनजाति में शामिल किया गया है। तो ये कहाँ की है? असम की। असम में लगभग ग्यारह हजार जो लोग हैं वो इस समुदाय के अंतर्गत में आते हैं। और असम में अगर आप देखोगे तो लगभग 20 ऐसे समुदाय हैं जो अनुसूचित जनजाति में आते हैं। पूरे भारत में अगर देखोगे तो 700 से अधिक समुदायों को जो है अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया है। और सबसे अधिक कौन कौन से राज्य के समुदाय हैं जहां पर अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया गया है? तो उस राज्य का नाम आता है आपका ओडिशा। ओडिशा राज्य को जो है सबसे ज्यादा समुदायों को वहां पर अनुसूचित जनजाति का आपका दर्जा दिया गया है। अनुसूचित जनजाति से रिलेटेड अगर हम कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन की बात करें तो इसमें आपका एक आ जाता है फिफ्थ शेड्यूल, जिसमें कि अनुसूचित जाति जनजातियों से संबंधित सरकार को प्रोविजंस या फिर सरकार को जो आ, कुछ अधिनियम या फिर उनके हितों की रक्षा के लिए बनाने का जो प्रोविजन है वो पांचवी अनुसूची में किया गया है। इसके अलावा अगर आप इसमें देखोगे तो एक आर्टिकल आता है 3421। इस आर्टिकल में क्या कहा गया है? तो इस आर्टिकल में राष्ट्रपति राज्यपाल के परामर्श के बाद किसी समुदाय को अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये पावर कौन सा आर्टिकल देता है? 342। ठीक, याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम का आयोजन कहां किया गया? बहुत सिंपल है, नई दिल्ली में किया गया। भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम एक 10 दिवसीय कार्यक्रम था और इस 10 दिवसीय कार्यक्रम का शुभारंभ कब किया गया? 27 मार्च को। कब तक चला? ये आपका चला 3 अप्रैल तक। ठीक बात। अब भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम का पूरा नाम क्या था? तो भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम का पूरा नाम था लाल किला भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम, यानी कि रेड फोर्ट की यहां पर बात हो रही है। रेड फोर्ट की अगर हम बात करें तो इसका 17वीं शताब्दी में स्थापना किया गया था। ठीक बात। अब 17वीं शताब्दी में किसके द्वारा स्थापना किया गया था? तो मुगलों के द्वारा इसको स्थापित किया गया था। तो सबसे पहले मुगलों ने इस पर राज किया, उसके बाद मराठा ने भी इस लाल किलो को अपने शासन के अंतर्गत चलाया और उसके बाद ब्रिटिश इंडिया की बारी आती है। ब्रिटिश इंडिया के कंट्रोल में लाल किला आया और वर्तमान समय में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कंट्रोल में है ये लाल किला रेड फोर्ट। तो इससे रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर आप याद रखिएगा। लाल किले की अगर हम कुछ और बात करें तो लाल किला जो है यूनेस्को यानी कि United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल है, जिसे शामिल कब किया गया था? 2007 में। ठीक, और भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम किसके द्वारा चलाया गया ये भी याद रखिएगा। तो ये चलाया गया आपका संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा। ठीक, और किसके तहत? तो ये अमृत महोत्सव जो मनाया जा रहा है उसी के तहत। इस बात को भी आप याद रखिएगा, यहां से भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। अगला, विश्व bank International Bank for Reconstruction and Development द्वारा किस लुप्त प्रजाति के संरक्षण के लिए दुनिया का पहला वन्य जीव बॉन्ड जारी किया है? दुनिया का पहला वन्य जीव बॉन्ड इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर है ब्लैक राइनो। ब्लैक राइनो का मतलब यानी कि राइनो का मतलब गेंडा आप सुने हो ना, उसी को हम लोग राइनो कहते हैं। ठीक, तो ब्लैक राइनो को जो है हाल ही में International Bank for Development Reconstruction के द्वारा, यानी कि वर्ल्ड बैंक का एक हिस्सा है यह बैंक, इसके द्वारा वन्य जीव बॉन्ड जारी किया गया है। अब हम इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहां पर देख लेते हैं। जैसे इस बॉन्ड का प्रयोग जो है दक्षिण अफ्रीका के दो प्रोटेक्टेड जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, यानी कि जो नेशनल पार्क है, जैसे पहला नाम है एडो एलिफेंट नेशनल पार्क और दूसरा है ग्रेट रिवर नेचर पार्क। इसमें ब्लैक राइनो यानी कि ब्लैक गेंडे जो है वो बहुत अधिक मात्रा में रहते हैं।
तो फिलहाल अफ्रीका के इन्हीं दो वन्यजीव अभ्यारण्यों में लागू किया गया है इस बॉन्ड को। लेकिन अगर ये सफल हो जाता है तो इसे केन्या के बाघ, शेर, गोरिल्ला जैसे अन्य वन्यजीव प्रजातियों के लिए भी लागू किया जाएगा। यानी कि आप इसे कह सकते हो कि यह जो है अभी वर्तमान समय में एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर इसे लागू जो है वो किया गया है। इसके बारे में अगर हम राइनो यानी कि गैंडे की कुल प्रजातियों के बारे में बात करें तो इसकी प्रजातियां जो हैं वो कुल पांच है। अफ्रीका में व्हाइट और ब्लैक राइनो पाया जाता है, एक सींग वाले गैंडे भी होते हैं और एशिया में जावा और सुमात्रा गैंडे राइनो की उपस्थिति देखने को मिलती है, यानी कि ये प्रजातियां मिलती हैं। और ब्लैक राइनो जो है वो केवल अफ्रीका में ही पाया जाता है। और सबसे ध्यान देने वाली बात है कि यह IUCN के रेड लिस्ट में है, यानी कि लुप्त प्राय प्रजाति के कैटेगरी में रेड, रेड लिस्ट में है। IUCN का मतलब International Union for Conservation of Nature, यानी कि नेचर को प्रोटेक्ट करने के लिए एजेंसी को बनाया गया है। अगला, United Nation Environment Programme annual frontier report 2022 के अनुसार दुनिया का सबसे शोर वाले शहर के रूप में पहले स्थान पे कौन सा शहर है? इसका आंसर है ढाका। ढाका कहाँ है स्थित है? बांग्लादेश की राजधानी है। इसके बाद दूसरे नंबर पे आ जाता है मुरादाबाद, दिल्ली, कोलकाता। इन भारत में देखोगे तो सबसे ज़्यादा शोर वाले शहरों की सूची में भारत के पांच शहर हैं। मुरादाबाद है, कोलकाता है, दिल्ली है, इसके अलावा जयपुर भी है और इसके अलावा आसनसोल है। तो इस तरह से पांच शहर भारत के हैं और सबसे पहले स्थान पे आपका ढाका आता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे शांत शहर कौन सा है इस रिपोर्ट के अनुसार, तो इस रिपोर्ट के अनुसार इरबिड, इरबिड जो है सबसे शांत शहर है और ये कहाँ का शहर है? जॉर्डन। ये शहर जो है दुनिया का सबसे शांत शहर के रूप में जाना जाता है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की अगर हम बात करें तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का गठन कब किया गया? तो इसका गठन कब किया गया? फिफ्थ जून 1972 को इसका गठन किया गया। अब 5 जून को एक विशेष दिवस भी मनाया जाता है, वो दिवस का नाम क्या है? तो एनवायरनमेंट डे जो है आपका प्रत्येक वर्ष फिफ्थ जून को ही मनाया जाता है। इस बात को भी ध्यान रखिएगा। और इसका गठन भी उसी दिन हुआ था। और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के गठन के पीछे का उद्देश्य क्या है? एनवायरनमेंट प्रोग्राम है, ताकि एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट किया जा सके। इसके लिए क्या-क्या कन्वेंशन हो सकते हैं, क्या-क्या कॉन्फ्रेंसेज हो सकते हैं, किस प्रकार से बातचीत हो सकता है, किस प्रकार से ग्लोबल वार्मिंग को कम किया जा सकता है, इन सारे मुद्दों पर बात होता है। जैसे कॉप मीटिंग होती है ना, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26, जो अभी हाल ही में ग्लासगो में हुआ था, तो उसका आयोजन किसके द्वारा किया गया? यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम द्वारा। पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट चेंज, तो उस मीटिंग का आयोजन किसके द्वारा किया गया? Environment, United Nation Environment Programme की तरफ से। ठीक है, तो इस बात को आप याद रखिएगा। अगला और लास्ट, भारतीय उपग्रहों के लिए मलबे और अन्य खतरों का पता लगाने हेतु अंतरिक्ष में प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली का नाम क्या है? अगर आप देखोगे तो स्पेस में हम सुनते हैं कि सैटेलाइट लॉन्च किया गया, इसके कार्य करने की जो अवधि है वो लगभग दो वर्ष है, तीन वर्ष है, चार वर्ष है। तो आप कभी सोचे हो कि वह सैटेलाइट जो लॉन्च किया गया और जिसकी क्षमता दो साल तक कार्य करने की है, उसके बाद वो क्या होता है? तो उसके बाद वो वेस्ट बन जाता है, यानी कि खराब हो जाता है और नीचे तो गिरता नहीं, तो वो अंतरिक्ष में ही घूमते रहता है। हो सकता है कभी न कभी वो किसी क्षेत्र में गिर जाए तो उसका नुकसान अलग, लेकिन हो सकता है जब नए सैटेलाइट को लॉन्च किया जाता है और अगर उससे टकरा गया तो जो सैटेलाइट है वो नुकसान हो जाएगा और करोड़ों रुपए का नुकसान होगा। तो इसी के लिए मलबे को ट्रैक करने के लिए और उसे खत्म करने के लिए, नष्ट करने के लिए भारत सरकार द्वारा यानी कि इसरो द्वारा एक परियोजना चलाया जा रहा है और इस परियोजना का नाम है नेत्रा। लेकिन दूसरा यहां पर जो ऑप्शन है क्लियर स्पेस, इसे यूरोपियन स्पेस एजेंसी द्वारा वर्ष 2025 में लॉन्च किया जाएगा। यह भी न्यूज में था, तो इसके बारे में भी आप ध्यान में रखिएगा। अब इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेना। इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन द्वारा उन्नीस सौ, दो हज़ार उन्नीस में इस नेत्र परियोजना को लॉन्च किया गया था। नेत्रा का फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा, network for space objects tracking and analysis, इसका ये फुल फॉर्म है। और इस परियोजना के अंतर्गत विभिन्न रडार, विभिन्न टेलीस्कोप्स, पृथ्वी के से पंद्रह सौ किलोमीटर ऊपर भी रडार यानी कि टेलीस्कोप्स की मदद से जो है वर्क कर रहा है। और इन जितने भी आप यहाँ पर देख रहे हो वेस्ट सैटेलाइट्स के, इन्हें एकत्र करके इन्हें नष्ट करने का या फिर इन्हें ट्रैक करने का पूरा कोशिश जो है वो इसरो के इस प्रोजेक्ट के माध्यम से किया जा रहा है, ताकि जो नए सैटेलाइट लॉन्च किए गए हैं, जो कार्य कर रहे हैं, उसको नुकसान ना हो या फिर ये कहीं पर गिर पर किसी क्षेत्र पर गिरकर ह्यूमन को भी या फिर किसी और क्षेत्र को नुकसान ना पहुंचे। ठीक बात है, समझ आ रहा है? तो इस तरह से आज इतने ही। तो जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपने पिछले हफ्ते पढ़ा उनके आधार पर यह कुछ MCQs यहाँ पर आपसे डिस्कस किया गया। ठीक है, चलिए किसी भी तरह से कोई सजेशन हो या फिर अगर कुछ आपके मन में है कि और ये होना चाहिए तो आप हमेशा नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ, अगर आपको कुछ भी लगे कि ये नहीं ये होना चाहिए या फिर इस तरह से होना चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, बता सकते हैं। ठीक, चलिए तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.